नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है ऋषिकेश और स्वागत है आप सबका आज की इस वीडियो में, जहां हम बात करने वाले हैं Maruti Suzuki Swift Dzire standard CNG variant के बारे में। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन को भी प्रेस करना ताकि आपको हमारे हर एक नए वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो स्विफ्ट डिज़ायर जो है सिर्फ पेट्रोल और सीएनजी में अवेलेबल है और ये जो सामने आप वेरिएंट देख रहे हैं ये आता है 1.2 लीटर 4 सिलेंडर BS6 petrol engine के साथ और टोटल दो साल और चालीस हज़ार किलोमीटर तक की वारंटी आपको इसके साथ मिलती है। अब बात करते हैं इसके कीमत की, तो इसकी एक्स शोरूम प्राइस है 6.40 लाख रुपीज़ और ऑन रोड ये आपको मिल जाएगी लगभग 7.20 लाख रुपीज़ तक। और ये गाड़ी आपको कमर्शियल और प्राइवेट दोनों यूज़ के लिए मिल जाएगी। तो चलिए अब देखते हैं इस गाड़ी की फ्रंट प्रोफाइल को। तो यहाँ पे आपको मिल जाएगी इसकी ग्रिल, बीच में दिया है सुजुकी का लोगो और साइड में आपको मिल जाएंगे इसके हैलोजन हेडलैम्प। यहाँ पे टर्निंग इंडिकेटर का ऑप्शन भी अवेलेबल है। फॉग लैम्प आपको इस मॉडल में नहीं मिलते हैं। ये इसकी सेकेंडरी ग्रिल। अब देखते हैं इसके बोनट को, तो इसके ऊपर आपको पैटर्न देखने को नहीं मिलेंगे, प्लेन बोनट दिया है। और यहाँ पे दिए हैं दो वाइपर, दो वॉशर के साथ। राइट साइड में आपको सीएनजी का स्टिकर मिलेगा। इसकी जो रूफ है वो आपको प्लेन ही मिल जाएगी। Well guys, sorry for the car wash. यहाँ पे ए पिलर और इसका ओ आर वी एम दोनों भी आपको बॉडी कलर में ही मिल जाएंगे। और टर्निंग इंडिकेटर आपको मिलेगा फेंडर के ऊपर। इसमें आपको 14 इंचेस के स्टील व्हील्स मिलते हैं और इनकी टायर साइज़ है 165 बाय एटी आर फोर्टीन की। व्हील बेस दिया है 2430 एम एम का और ग्राउंड क्लियरेंस आपको मिलेगा 170 एम एम का। यहाँ पे बॉडी कलर डोर हैंडल्स दिए हैं और बी पिलर भी आपको बॉडी कलर में ही मिलेगा। अब बात करते हैं इस गाड़ी के डायमेंशंस की, तो इसकी लेंथ है 3995 एम एम, विड्थ है 1695 एम एम, हाइट आपको मिल जाएगी 1555 एम एम की और इसका जो कर्व वेट है वो है 945 किलो का। रियर प्रोफाइल की अगर बात की जाए तो ऊपर की तरफ आपको मिल जाएगा इसका एंटीना, फिर यहाँ पे हाई माउंट स्टॉप लैम्प भी दिया है, उसके नीचे आपको मिलेगा सुजुकी का लोगो। इसके अलावा दी है स्विफ्ट डिज़ायर की बैजिंग और नीचे की तरफ आपको सेफ्टी में दो रियर पार्किंग सेंसर्स भी मिलते हैं। चलिए अब ओपन कर लेते हैं इसके बूट लीड को। तो यहाँ पे जो है आपको 316 लीटर का बूट स्पेस मिल जाएगा और इसी के अंदर आपको मिल जाएगा सीएनजी का सिलेंडर, जिसकी सीएनजी फिलिंग कैपेसिटी है 10.86 किलो की। ये इसका जैक है। इसके सीएनजी की फिटमेंट भी आप देख सकते हो।
इसके अलावा इसका जो स्पेयर टायर है वो आपको मिल जाएगा इसी सीएनजी सिलेंडर के ठीक नीचे। Well, I am not able to see the exact tyre size from here, so let's close it. और इसके बूट लीड को बंद करने के लिए ऊपर की तरफ आपको ग्रैब हैंडल का ऑप्शन नहीं मिलेगा। ये रही इस गाड़ी की को ड्राइवर साइड प्रोफाइल। यहाँ से आप इसमें फ्यूल भर सकते हो और सीएनजी फिल करने के लिए इसी के साइड में आपको ऑप्शन मिलेगा। तो चलिए अब चलते हैं गाड़ी के अंदर। तो ये रही इसकी रिमोट कीज़। यहाँ पे आपको टोटल दो कीज़ मिल जाती है, जहाँ पे आपको मिलेगा लॉक अनलॉक का ऑप्शन। दूसरी तरफ दिया है सुजुकी का लोगो। ओपन कर लेते हैं इसके डोर को। तो ये रहा इसके डैशबोर्ड का लुक। डोर के ऊपर आपको मिल जाएगा map pocket, one litre bottle holder, उसके बाद दी है स्पीकर ग्रिल। ऊपर की तरफ आपको मिल जाएगा कार लॉक अनलॉक और विंडो लॉक अनलॉक का ऑप्शन। फिर दिए है फ्रंट टू पावर विंडोज़ के control, driver side auto down option के साथ। यहाँ पे दिया है inside door handle fixed handrest के ऊपर। इसके अलावा दिया है डोर लीवर, लॉक अनलॉक का ऑप्शन भी आपको मिलेगा। ये रहा इसके ओ आर वी एम का लुक। तो यही से आप इसे इंटरनली एडजस्ट कर सकते हो। फोल्ड आपको मैन्युअली ही करना होगा। अब देखते हैं इसके पेडल्स को। तो यहाँ पे डेड पेडल का ऑप्शन भी अवेलेबल है। ऊपर की तरफ आपको मिलेगा इंजन बे को ओपन करने के लिए लीवर। यहाँ से आप सीट को फॉरवर्ड और बैकवर्ड एडजस्ट कर सकते हो। नीचे की तरफ आपको मिल जाएगा फ्यूल लिड और बूट लिड को ओपन करने के लिए लीवर। इसके सीट में आपको सिर्फ बैक एडजस्ट का ऑप्शन ही मिलेगा। सीट की क्वालिटी आपको काफ़ी प्रीमियम मिलेगी। इसके अलावा फ्रंट में जो हेडरेस्ट है वो आपको एडजस्टेबल मिलेंगे। डैशबोर्ड का लुक आप देख सकते हो, काफ़ी ब्रॉड डैशबोर्ड आपको मिलता है। ये रही ड्राइवर साइड एसी वेंट, इसे आप यहीं से ऑन ऑफ भी कर सकते हो। नीचे की तरफ आपको मिलेगा एक छोटा सा कन्वीनियंस स्पेस। यहाँ पे दिया है petrol to CNG fuel converter, फिर दिया है इसका अलार्म। उसके बाद आपको मिल जाएगा फ्रंट फॉग लैम्प का स्विच और सबसे लास्ट में दिया है हेडलैम्प बीम एडजस्टर। इसमें आपको एनालॉग डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है जो शो करेगा trip meter, average speed, digital clock, low fuel and door ajar warning. इसके अलावा ये पेट्रोल और सीएनजी फ्यूल गॉज को भी दिखाएगा। तो चलिए अब देखते हैं इसके स्टीयरिंग व्हील को। तो सबसे पहले मैं ऊपर से नीचे तक पूरा स्टीयरिंग व्हील आपको दिखा देता हूँ। बीच में दिया है सुजुकी का लोगो, जिसके ठीक नीचे लिखा है इसके एयर बैग के बारे में। बात करते हैं इसके टॉगल्स की, तो राइट साइड में आपको मिलेंगे लाइट और इंडिकेटर के कंट्रोल्स और वहीं पे लेफ्ट साइड में आपको मिल जाएंगे इसके वाइपर और वॉशर के कंट्रोल्स। यहाँ पे दी है एसी वेंट्स, इसी के बीच दिया है हजार्ड लाइट का स्विच। म्यूजिक सिस्टम आपको इस गाड़ी में नहीं मिलेगा, ये एक्सेसरी का पार्ट है।
इसी के नीचे आपको मिल जाएंगे एसी और हीटर के सेवरल कंट्रोल्स। और यहाँ पे आपको मिल जाता है एक 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट। नीचे की तरफ आपको एक कन्वीनियंस स्पेस मिलेगा। यहाँ पे एक और स्पेस दिया है। और ये रहा इसका 5 speed manual gear box with reverse. Hold करने में ये काफ़ी इजी है। फिर दिया है इसका हैंड ब्रेक। यहाँ पे आपको क्रोम टिप नहीं मिलेगी। ये रही इसकी फैब्रिक अपॉल्स्ट्री और कुछ इस तरह से दिखाई देता है सामने के डोर का लुक। यहाँ पे एक नोटिस भी दी है इसके स्पीड लिमिट के बारे में, तो इसकी मैक्सिमम स्पीड है 80 किलोमीटर पर आवर की। और फ्रंट में भी आपको बहुत बढ़िया लेग रूम मिल जाता है। अब ओपन कर लेते हैं इसके ग्लव बॉक्स को। तो इसमें कूलिंग या फिर लाइट का कोई भी ऑप्शन नहीं दिया है। डिसेंट साइज़ में आपको मिल जाता है। यहाँ पे एक और स्पेस दिया है, को ड्राइवर साइड एसी वेंट। और इस गाड़ी में आपको टोटल 3 ग्रैब हैंडल मिलते हैं। ड्राइवर साइड ग्रैब हैंडल नहीं मिलेगा। चेक करते हैं को ड्राइवर साइड सनवाइज़र को, तो यहाँ पे वैनिटी मिरर नहीं दिया है। बीच में दिया है नॉर्मल आईआरवीएम, तो यहाँ पे आपको डे नाइट एडजस्टमेंट का ऑप्शन नहीं मिलेगा। चेक करते हैं ड्राइवर साइड सनवाइज़र को, तो इसमें आपको वैनिटी मिरर तो नहीं मिलेगा, लेकिन टिकट होल्डर दिया है। तो सामने से हमने अच्छे से बात कर ली है। अब चलते हैं इस गाड़ी के बैक सीट पे। तो ओपन कर लेते हैं इसके डोर को और ये रहा इसका इनसाइड स्पेस। डोर का लुक भी मैं आपको दिखा देता हूँ। डोर के ऊपर आपको मिल जाएगा map pocket, 1 litre bottle holder. यहाँ पे रियर पावर विंडोज़ आपको नहीं मिलेगी, इन्हें बाद में फिट किया गया है। फिक्स्ड हैंडरेस्ट के ऊपर आपको मिलेगा इनसाइड डोर हैंडल और यहाँ पे चाइल्ड सेफ्टी लॉक भी दिया है। ये रहा इसका डोर लीवर। रियर में आपको फिक्स्ड हेडरेस्ट मिलेंगे। इसके अलावा स्पीकर्स के लिए भी प्रोविज़न दिया है। तो चलिए अब चलते हैं गाड़ी के अंदर। तो यहाँ पे मेरी जो हाइट है वह है 5 फीट 8 इंचेस और सामने का सीट फ़िलहाल मेरे हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्टेड है। फिर भी मुझे जो लेग रूम मिल रहा है वो आप देख सकते हो। चेक करते हैं अंडर थाई सपोर्ट, तो वो भी आपको बेस्ट मिलेगा। रियर में ना तो आपको 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट मिलेगा, ना ही एसी वेंट्स। इसके अलावा नीचे की तरफ जो हम्प है वो भी आप देख सकते हो। को ड्राइवर साइड सीट के नीचे आपको मिल जाएगा इसका फायर एक्सटिंग्विशर। और ये रहा सामने के डोर का लुक। ऊपर की तरफ आपको एक ग्रैब हैंडल मिलेगा। रियर में आपको एक केबिन लैम्प भी मिलेगा जिसके लाइट का थ्रू आप देख सकते हो। और कुछ इस तरह से दिखाई देता है इसके बैक सीट से इसके डैशबोर्ड का लुक। अब हम बात करेंगे इस गाड़ी के सेफ्टी की। तो सेफ्टी में आपको मिल जाती है एक air bag, ABS with EBD, speed limiter device up to 80 kilometre per hour, seat belt reminder system, front seat belt with pre tensioners and load limiters, remote central locking, fire extinguisher, engine immobiliser, key left warning lamp and buzzer, headlamp on and low fuel warning और रियर पार्किंग सेंसर्स।
अब हम बात करेंगे इस गाड़ी के इंजन स्पेसिफिकेशन की। तो इसमें आपको मिलता है 1.2 लीटर 4 सिलेंडर BS6 petrol engine, जो मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है 70 bhp की 6000 आरपीएम पे, और आपको मैक्सिमम टॉर्क मिलता है 95 न्यूटन मीटर का 4200 आरपीएम पे। इसमें आपको माइलेज मिल जाएगा 26.55 किलोमीटर पर किलो तक का। और अगर बात करें ट्रांसमिशन की तो ये अवेलेबल है 5 स्पीड मैनुअल गियर बॉक्स के साथ में। तो दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आ जाए। पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। अगली वीडियो तक दोस्तों हेलमेट पहनिए, सीट बेल्ट पहनिए और सुरक्षित रहिए। धन्यवाद।